भारत का सबसे अधिक 75 जिलों वाला राज्य है उत्तर प्रदेश, जिसका एक जिला है बदायूं। बदायूं की धरती ने सदियों का एक शानदार इतिहास अपने में समा रखा है। जीवनदायिनी गंगा की सहायक सोतनदी के समीप बसे इस शहर ने इतिहास के कई उतार चढ़ाव देखे हैं। अहीर राजा बुध ने 905वीं ईस्वी में इस शहर को बसाया और इसका नाम वेदामऊ रखा। इसका अभिलेख भी मिलता है। मुगल काल में भी बदायूं को महत्वपूर्ण स्थान मिला, पर 12वीं शती में इल्तुतमिश के शासनकाल में यह दिल्ली के बाद सत्ता का दूसरा प्रमुख केंद्र रहा। इल्तुतमिश ने 1223 ईस्वी में यहाँ jama masjid का निर्माण करवाया। इल्तुतमिश की पुत्री रजिया सुल्तान का जन्म भी बदायूं में हुआ, जो भारत की पहली महिला शासक थी। 1828 में अंग्रेजों ने इसे जिले का दर्जा दिया। आज भी यह जिला बहुत विकसित तो नहीं है, परंतु लोगों की आस्था का प्रमुख केंद्र है। यहाँ के सभी वाहन यूपी 24 के नाम से पंजीकृत किए जाते हैं। तो अब जब भी आप किसी वाहन पर यूपी 24 लिखा देखेंगे तो समझ जाएंगे कि ये वाहन बदायूं के हैं। यहाँ का पिन कोड नंबर है 243601 तथा एसटीडी कोड है 5832। यहाँ से सभी प्रमुख शहरों के लिए यातायात सुविधा उपलब्ध है। बदायूं के पड़ोसी जिले हैं बरेली, शाहजहांपुर, मुरादाबाद, एटा, अलीगढ़, कासगंज आदि। बदायूं समुद्र तल से लगभग 164 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह पूरब से पश्चिम 115 किलोमीटर तथा उत्तर से दक्षिण 64 किलोमीटर तक विस्तृत है। इसका क्षेत्रफल 84 वर्ग किलोमीटर है। सन 2011 की जनसंख्या के अनुसार यहाँ की जनसंख्या 31,29,000 है, जिनमें पुरुष 16,71,000 और महिलाएं 14,58,000 हैं। प्रति हजार पुरुषों की तुलना में 907 महिलाएं हैं। जनसंख्या घनत्व 740 प्रति वर्ग किलोमीटर है। साक्षरता का प्रतिशत 53% है। बदायूं जिले में 2035 गांव हैं। धार्मिक परिप्रेक्ष्य में यदि देखा जाए तो यहाँ सभी धर्मों के लोग रहते हैं, परंतु हिंदू धर्म के लोगों का अनुपात अधिक है। यहाँ के धार्मिक स्थल और प्राचीन इमारतें लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचती हैं। यदि पर्यटन विभाग, मीडिया और सोशल मीडिया पर उचित प्रचार मिले तो इसे पर्यटन स्थल बनने से कोई नहीं रोक सकता। बदायूं से जुड़ी अन्य वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।